हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। किस तरीके से एक रीजनल वॉर ग्लोबल वॉर में बदल जाता है, इस चीज़ को हम देख सकते हैं Iran, Israel, हमास या पैलेस्टीन के एग्जाम्पल से। जैसा कि Iran ने प्रॉमिस किया था कि वो Israel के ऊपर अटैक करेगा और ऐसा हुआ भी। बीते रोज लेबनान के हिजबुल्लाह ने बहुत ही टारगेटेड तरीके से नॉर्दर्न Israel पे मिसाइल्स दागे। उसके बाद जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ रहा है वो ये है कि Israeli-linked cargo ship को स्ट्रेट ऑफ Hormuz के पास हाईजैक कर लिया जाता है, जिसमें कम से कम 17 भारतीय इसमें थे। एक सवाल जो दिमाग में आ सकता है कि आखिर में Iran के जो Special Forces थे वो स्ट्रेट ऑफ Hormuz के पास ही cargo ship को हाईजैक क्यों करते हैं, और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या रिस्पॉन्स आता है जब उन्हें ये मालूम पड़ता है कि इस cargo ship में कम से कम 17 इंडियन क्रू मेंबर हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं सब मुद्दों के ऊपर बात करेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। किसी भी चीज को समझने का जो सबसे बेस्ट तरीका होता है वो होता है मैप के थ्रू, और उसके बाद उस एरिया का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। ये जगह पड़ता है स्ट्रेट ऑफ Hormuz, जो कि पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान को कनेक्ट करता है, और ये जो पूरा एरिया है ये Iran का है। कहने का मतलब है कि Iran बहुत ही अच्छे तरीके से Persian Gulf, Strait of Hormuz और गल्फ ऑफ ओमान से वो फेमिलियर है। और उसके बाद जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ का जो एरिया है वो काफी छोटा हो जाता है, तो छोटे एरिया में किसी भी cargo ship को चोक कर पाना काफी आसान है। और ठीक अगर आप Iran के अपोजिट साइड देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यूएई हो गया, कतर हो गया, ये ओमान हो गया, और लगभग हम कह सकते हैं कि इन सभी देशों के साथ Iran के संबंध अच्छे नहीं हैं। और उसके साथ हम देख सकते हैं कि ये है ग्वादर पोर्ट जो कि बलूचिस्तान में आता है, और इसी आसपास कहीं पड़ता है चाबहार पोर्ट, जिसको कि भारत डेवलप कर रहा है या बहुत हद तक डेवलप हो चुका है Iran की मदद से। तो ये सब जो एरिया है ये काफी स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट एरिया है, और इसीलिए चाइना भी काफी इंटरेस्टेड है ग्वादर पोर्ट को डेवलप करने के लिए। अब हम जानते हैं कि आखिर में स्ट्रेट ऑफ Hormuz का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है। अब भले चाहे यूएसए हो गया या कुछ वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर Iran को कमजोर दिखाते हैं या इनको इन अ वे नेगेटिव तरीके से प्रेजेंट किया जाता है। एक बात मैं बहुत ही स्पष्ट कर दूं, और ये खास करके स्टूडेंट तबका के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि जब हम जियोपॉलिटिकल न्यूज को हम सुने या पढ़ें तो हम बहुत ही न्यूट्रल तरीके से रह के पढ़ें। हम कभी भी ये ना मान बैठे कि जो यूएस कहता है वही सही कहता है या जो Iran कहता है वही सही कहता है। तो अगर Iran ने ये फैसला किया कि वो स्ट्रेट ऑफ Hormuz के आसपास cargo ship को हाईजैक करेगा तो डेफिनेटली कोई ना कोई स्ट्रांग वजह तो होंगे ही होंगे। इस मैप को अगर हम बहुत ही ध्यान से देखें तो एक चीज हमें समझ में आता है कि इस पूरे एरिया में एक जो कॉमन चीज है वो है ऑयल। चाहे वो यूएई हो गया या कतर हो गया।
या सऊदी अरेबिया हो गया या ओमान हो गया, अगर आप इनका इकोनॉमिक डेटा देखेंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि बढ़ चढ़कर ये देश लगभग लगभग 80 से लेकर 90 परसेंट ये जो एक्सपोर्ट करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ ऑयल ही एक्सपोर्ट करते हैं। अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं सऊदी अरेबिया के बारे में तो सऊदी अरेबिया अपने 100 परसेंट एक्सपोर्ट का 90 परसेंट जो एक्सपोर्ट है वो सिर्फ और सिर्फ ऑयल ही करता है। तो एक चीज को आप सऊदी अरेबिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देख के समझें कि अगर सऊदी अरेबिया किसी एक रूट का इस्तेमाल करता है और वो रूट अगर 10 दिन के लिए भी अगर ब्लॉक हो जाता है तो कितना नुकसान बैठेगा सऊदी अरेबिया को। हमें ये लगता है कि सऊदी अरेबिया के पास बहुत पैसे हैं या Iran के पास बहुत पैसे हैं या यूएई के पास बहुत पैसे हैं। एक चीज को हम भूल जाते हैं वो ये है कि जिस देश के पास जितने पैसे होते हैं उनके खर्च भी उसी हिसाब से होते हैं। इस एरिया में पड़ने वाले सभी देशों का जो इकॉनमी है वो हम कह सकते हैं कि डेंजरसली डिपेंडेंट है ऑयल के ऊपर। तो अगर स्ट्रेट ऑफ Hormuz अगर 10 दिन के लिए भी अगर यहाँ पे चोक हो जाता है तो आसपास के जितने भी जो कंट्रीज हैं इसका इंपैक्ट उन सभी पे पड़ेगा। एज अ रिजल्ट जाने अनजाने में सभी देश कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इस वॉर में या इस वॉर लाइक सिचुएशन में उनको उतरना ही पड़ जाएगा। और उसके बाद अगर हम डेटास को पढ़ना शुरू करेंगे तो हमें मालूम पड़ता है कि Persian Gulf, Strait of Hormuz और गल्फ ऑफ ओमान इस रास्ते का यूज करके दुनिया भर का कम से कम 20 से लेकर 30 परसेंट ऑयल और नेचुरल गैस एक्सपोर्ट होता है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर इसी रास्ते पे दुनिया का 20 से लेकर 30 परसेंट एनर्जी सप्लाई डिपेंडेंट है और अगर वो किसी भी कारण अगर रुक जाता है तो जो एक सबसे पहला चीज होने वाला है वो है इन्फ्लेशन। और अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो मोर और लेस पूरा दुनिया इसके चपेटे में आ ही जाएगा। वैसे तो हम कह सकते हैं कि Iran और Israel के बीच में रिलेशन खराब ही रहते हैं, लेकिन जब से Israel और हमास के बीच में जंग शुरू हुआ तब से ऐसे मल्टीपल ओकेजन्स हुए जहां पे Iran और Israel के बीच में रिलेशन और भी बिगड़े, जहां पे Israel ने Iran के कॉन्सुलेट पे अटैक किया, जहां पे Iran के सात हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स की जान चली जाती है। हालांकि ये कोई पहली बार नहीं हुआ कि जब Israel ने टारगेटेड तरीके से Iran के ऑफिसर्स को टारगेट बनाया यानी कि मारा। तो कहीं ना कहीं कॉन्टिन्यूअस अटैक Iran पे होता रहा। तो Iran को भी रिटेलिएट करना है क्योंकि Iran कभी भी अपने आप अपने आप को ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे कमजोर नहीं दिखाना चाहेगा। एज अ रिजल्ट होता है कि ये लेटेस्ट फोटो है या कह ले विजुअल है जिसमें हम देख सकते हैं कि किस तरीके से Iran के commandos cargo ship पे उतरते हैं और इस शिप को हाईजैक कर, ले, कर लेते हैं स्ट्रेट ऑफ Hormuz के पास। उसके बाद एक बात और बता दूं कि ये जो शिपिंग इंडस्ट्री होता है ये काफी कॉम्प्लिकेटेड होता है। कहने का मतलब है कि इनमें फ्लैग किसी और देश का लगा होता है, रजिस्टर्ड किसी और देश में होता है, ओनरशिप किसी और के पास होता है। इस केस में भी हम देख सकते हैं कि इस Cargo Ship में जो फ्लैग लगा हुआ था वो पोर्तुगीज फ्लैग था और इस कार्गो का एक हिस्सा जो था वो लंदन में रजिस्टर्ड था या लंदन से कनेक्टेड था। और उसके बाद कहीं ना कहीं इस Cargo Ship का जो रिलेशन है वो Israel के किसी billionaire से कनेक्टेड है। तो अगर हम सिर्फ इसी Cargo Ship का एग्जाम्पल लेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से एक Cargo Ship है जो कम से कम तो पांच देशों से कनेक्टेड है। और उसके बाद जैसे ही मालूम पड़ता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि इसमें कम से कम सत्रह इंडियन नेशनल्स हैं, तो वैसे ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये कहते हैं कि वो Iran के अथॉरिटीज के साथ कनेक्ट करेंगे और बहुत ही और डिप्लोमेटिक चैनल्स का इस्तेमाल करके जो इंडियन लोग हैं उनका सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को इंश्योर करेंगे। एक बात बता दूं कि भारत और ईरान के बीच में रिलेशन फेयरली काफी अच्छे हैं और भारत ईरान से ऑयल भी लिया करता था जब ईरान के ऊपर सैंक्शंस नहीं लगे हुए थे। दो देशों के बीच में रिलेशंस बिगड़ जाते हैं जब आपस में व्यापार नहीं होता है और रिलेशंस अच्छे हो जाते हैं जब व्यापार होना शुरू हो जाता है। तो सिर्फ हम इस एक सिंगल एग्जाम्पल की मदद से हम समझ सकते हैं कि किस तरीके से एक रीजनल वॉर एक ग्लोबल वॉर में कन्वर्ट हो रहा है और कहीं ना कहीं स्लोली एंड ग्रेजुअली अगर इस टेंशन को कंट्रोल ना किया गया तो एंड शायद और भी बुरा हो सकता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.